बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं जो कि रिपेयरिंग में काम आते हैं। आपको अगर आपके पास कोई कस्टमर कोई ले, बोर्ड लेके आता है, टीवी लेके आता है, तो वो कस्टमर को टीवी आप तुरंत जो है उसको रिपेयर करके आप दे सकते हैं, तो उनके लिए काम आता है। प्लस जो है जो रिपेयरिंग सीख रहे हैं उनके लिए ज़्यादातर काम आता है। हेलो फ्रेंड, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। और एक बार दोबारा मैं आपके लिए जो है वो एलसीडी एलईडी टीवी का जो है scrap board लेके आया हूं, जो कि आप यहां पे देखेंगे कंप्लीट जो है यहां पे ये लगभग 200 scrap board यहां पे हमारे पास जो है वो अवेलेबल है और 200 यहां पे हमने रखा है, वैसे हमारे पास और भी ज़्यादा है। तो ये scrap board किसका है? तो ये scrap board जो है एलसीडी एलईडी स्मार्ट जो टीवी होता है, एंड्रॉयड टीवी होता है, उसका ये scrap board है। Scrap board का मतलब ये होता है कि ये जो है ये कंप्लीट जो है बत्तीस इंच का हो गया, फोर्टी इंच का हो गया, फोर्टी वन हो गया, फोर्टी टू हो गया, फिफ्टी फाइव हो गया इंच के ये टीवी के जो है क्या है लो मतलब इसके बोर्ड है, कॉम्बो बोर्ड है। और ये बोर्ड जो है आपको मिलने वाला है। अगर आपको ये बोर्ड चाहिए तो हमारे जो भी डिस्प्ले पे जो नंबर दिख रहा है उस पर कॉल करके जो डिटेल ले सकते हैं। रही बात जो है ये scrap board किस काम में आता है, जैसे कि अगर हम बात करें तो scrap board हमारे पास बहुत सारे जो हमने पहले वीडियो डाला था उसमें बहुत सारे कॉल आ रहे थे कि सर हमें जो है इस टीवी का जो है मॉडल का जो हमें टीवी वो चाहिए, क्या बोलते हैं, बोर्ड चाहिए जो कि ओके चाहिए। तो ओके हमारे पास नहीं होता, क्योंकि ये हम रिपेयरिंग कोर्सेज कराते हैं, जो कि आपको पता है कि हमारा ये multitech जो इंस्टीट्यूट है यहाँ पे हम ट्रेनिंग देते हैं, जो कि मोबाइल रिपेयरिंग हो गया, लैपटॉप रिपेयरिंग हो गया, printer repairing, CCTV, LED TV, e vehicle, AC का, इन सब का अलग अलग कोर्सेस होता है। हमारा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों कोर्सेस होता है। अगर आपको किसी भी टाइप का कोर्सेज भी करना है तो जो भी डिस्प्ले पर नंबर दिख रहा है उस पर कॉल करके जो है ये डिटेल ले सकते हैं। तो रही बात जो है ये scrap board का, तो scrap board का जो मेन वर्क होता है ये कि इस बोर्ड से आप क्या, अगर आप रिपेयरिंग सीख रहे हैं, मतलब अगर टीवी लाइन में आप हैं या टीवी लाइन में जाना चाहते हैं तो आपके लिए जो है ये बहुत ही ज़रूरी है कि आपके पास अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो आप ये scrap board लेके जो है उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अंदर एक एक कंपोनेंट को जो है आप निकाल सकते हैं, उसको चेक कर सकते हैं, पोर्ट को निकाल सकते हैं, चेक कर सकते हैं। प्लस इसमें जितने भी कंपोनेंट लगे होते हैं ये सब कंपोनेंट जो होता है इस पर आप अलग अलग ट्रेसिंग कर सकते हैं कि कौन सा कनेक्शन कैसे लगा हुआ है और उसको सप्लाई दे के प्रॉपर जो है अगर रिपेयरिंग कर रहे हैं, प्रैक्टिस करना है तो उसके लिए जो है ये बोर्ड जो है वो बहुत ही ज़रूरी होता है। दूसरी बात जो है कि अगर आप ऑलरेडी टेक्नीशियन है, मतलब आपका टीवी का शॉप है और टीवी रिपेयरिंग का काम करते हैं, smart TV, Android TV, O O L E D, Q L E D, Android TV, अगर ये रिपेयर करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत ये आता है कि आपके पास सपोज कीजिए कि ये Capicitor किसी कस्टमर का बोर्ड आया उसमें ये Capicitor लीकेज है, लीकेज होने पे आपका टीवी जो है स्लो ऑन होगा, मतलब लेट ऑन होगा, देर से ऑन होगा, तो हमें ये Capicitor चेंज करना है। अब इस कैपेसिटी का, इसके ऊपर कैपेसिटी इसकी वैल्यू लिखा होता है, तो इसी वैल्यू को हमें लगाना होता है। तो अगर हमारे पास Scrap board है दूसरा, तो हम दूसरे बोर्ड में से निकाल के इसको लगा सकते हैं। रही बात जो है, इसमें छोटे छोटे IC लगा होता है, इसमें BIOS लगा होता है। BIOS सबसे मेन जो है इसमें BIOS होता है। अगर BIOS करप्ट हो जाता है तो टीवी जो है हैंग ऑन लोगो पे, मतलब टीवी ऑन तो होता है, जैसे जिस कंपनी का, जैसे सपोज कीजिए कि सैमसंग का टीवी है तो सैमसंग के लोगो पे जाके रुक जाएगा और वहाँ पे जो है आपको आ, सब कुछ वोल्टेज चेक करने पे सब कुछ सही होता है, लेकिन इसमें जो BIOS होता है BIOS में दिक्कत आ जाता है। तो BIOS को प्रोग्राम करने के लिए आपके पास प्रोग्रामर होना चाहिए, ठीक है। तो प्रॉपर हम ट्रेनिंग में भी बताते हैं। तो आप इसका BIOS निकाल के उसमें लगा सकते हैं, मतलब जो कस्टमर का बोर्ड आया उसमें लगा सकते हैं, उसको प्रोग्राम कर सकते हैं। या आपके पास जो भी अगर Scrap board है तो उसमें से जो BIOS है उसका BIOS प्रोग्रामर के द्वारा डेटा कॉपी करके आप बैकअप में रख सकते हैं कि आपके उस मॉडल का अगर कोई भी टीवी आता है तो आप उस बैकअप के अकॉर्डिंग जो है उसमें चढ़ा सके। प्लस इसमें eMMC Chip भी होता है, Controller भी होता है, crystal भी लगा होता है, बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं जो कि रिपेयरिंग में काम आते हैं। आपको अगर आपके पास कोई कस्टमर कोई ले, बोर्ड लेके आता है, टीवी लेके आता है, तो वो कस्टमर को टीवी आप तुरंत जो है उसको रिपेयर करके आप दे सकते हैं, तो उनके लिए काम आता है। प्लस जो है जो रिपेयरिंग सीख रहे हैं उनके लिए ज़्यादातर काम आता है। मेन जो है हमारे पास जो बार बार जो कॉल आता है वो ये आता है कि सर इस मॉडल का हमारा टीवी ख़राब हो गया, तो ये मॉडल का हमें टीवी का बोर्ड जो है वो न्यू चाहिए। हमारे पास न्यू बोर्ड नहीं होता, कोशिश करते हैं कुछ लोगों को जो हमारे पास अगर अवेलेबल होता है तो वो प्रोवाइड कराएं, लेकिन मेन आप ये समझिए कि ये हमारा Scrap board, scrap मतलब ख़राब बोर्ड होता है। आप रिपेयरिंग सीख के इस बोर्ड को आप आराम से इजीली रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि टीवी का ऐसा सर्किट होता है, बोर्ड होता है कि 100% रिपेयर होता है। 100% अगर आपको पता है, आप रिपेयरिंग जानते हैं तो आप इसको रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। या आप अगर इस लाइन में आना चाहते हैं तो हमारे पास आके जो है कोर्सेज कर सकते हैं। तो ये वीडियो हमने इसलिए बनाया है कि आप अगर आप मार्केट में हैं, कहीं पे भी हैं और आपको ये बोर्ड की रिक्वायरमेंट हो तो हमारे जो भी नंबर है उस पर कॉल करके जो है आपको जितने भी क्वांटिटी में आपको मंगाना हो वो मंगा सकते हैं, क्योंकि रेट का क्या होता है ना, अप डाउन होता रहता है, इसलिए हम रेट जो है वीडियो में हम नहीं बता सकते हैं। तो आप कॉल करके जो भी आप डिटेल ले सकते हैं। अगर ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और अगर आपने बेल आइकन को नहीं प्रेस किया तो बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। अगर अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ मिलते हैं। ओके, थैंक यू, धन्यवाद।